नमस्कार, आप सबका एक बार फिर बहुत स्वागत है astro tak में। मैं यानी प्रतीक भट्ट लेकर आया हूं साप्ताहिक राशिफल, जिसे मैं बताऊंगा Mesh से लेकर Meen राशि का हाल और इस सप्ताह के मुख्य त्यौहार और मुख्य बातें, उस पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले चर्चा करते हैं मुख्य त्यौहार 13 से 19 तक। तो 13 तारीख को सावन का सोमवार है, तो यथाशक्ति भगवान शिव को खुश करने का प्रयत्न करिए और इस सोमवार खास तौर पे मीठी सफेद चीज, वो चाहे खीर हो चाहे मिठाई हो, भगवान शिव को अर्पित कर दे और 3 बार चंदन से नमः शिवाय लिखें, सर्वश्रेष्ठ रहेगा। अब बात करते हैं 14 तारीख को विनायक चतुर्थ, चतुर्थी है, मंगला गौरी व्रत है, जो लोग रखते हैं उनके लिए सर्वश्रेष्ठ दिन है। अब बात करते हैं 15 अगस्त, बहुत महत्वपूर्ण दिन, नाग पंचमी का दिन। जो लोग भी राहु केतु से पीड़ित हैं, जो लोग भी शनि से भी पीड़ित हैं, किसी भी तरह से दोष से, ग्रहण से पीड़ित हैं, उन्हें आज के दिन 4 चांदी की गोली चल बहते हुए पानी में प्रवाहित कर देनी चाहिए। और अगर नहीं भी कर पा रहे हैं तो यथाशक्ति ओम राम राहुवे नमः के बाद शंकर जी की पूजा करिए, शिव चालीसा का पाठ करिए। तो 15 तारीख बहुत महत्वपूर्ण है। 16 अगस्त अति महत्वपूर्ण, Singh संक्रांति, और उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण इसलिए ये हो जाता है क्योंकि सत्ता के और हमारे आत्मबल के, आत्मा के कारक सूर्यदेव अपनी राशि Singh राशि में जा रहे हैं, हर तरह के ग्रहण से मुक्त हो रहे हैं। कहीं ना कहीं धन वर्षा, नौकरी की वर्षा, हर तरह की वर्षा हम सब पर वो करने वाले हैं। आगे बात करते हैं 17 तारीख तुलसीदास जी की जयंती है, उनको याद करना जरूरी से जरूर सबके लिए जरूरी होता है क्योंकि उनके दोहे हमारे जीवन में बहुत कारगर हैं। अब बात करते हैं अ-, 18 तारीख की, तो मासिक दुर्गा अष्टमी है, तो उस दिन दुर्गा जी की पूजा खासा तौर पे लाभकारी रहेगी। जिनका भी राहु Kark राशि में है उनके लिए खास तौर पे, या जिन पे पित्त दोष या कोई ग्रहण दोष है। चलिए अब बात कर लेते हैं व्यापार, नौकरी, कारोबार, समस्याओं की, अगर कौन सी समस्या हो सकती है किसको, और नौकरी और विवाह की। तो सबसे पहले व्यापार, नौकरी। नौकरी में अच्छाई, बढ़ोतरी होती दिख रही है क्योंकि सूर्यदेव अपनी ही राशि में गए हैं। अधिकारी वर्ग से सम्मान मिलेगा, ओवरऑल लोगों का कैरियर अच्छी दिशा में जाएगा। बात करें धन की, धन बढ़ता दिख रहा है सूर्यदेव का खासा तौर पे जो अपना प्रभाव है वो 18 तारीख के आसपास बढ़ता दिखेगा और लोगों के पास धन रिलेटेड कोई समस्या नहीं रहेगी। बात करते हैं विवाह की, संबंधों की, इसमें थोड़ी दिक्कत इस सप्ताह भी बनी रहेगी, लोगों को सावधान रहना होगा, किसी नए रिलेशनशिप में ना पड़े, कोई नया रिश्ता भी फाइनलाइज और ना करें इस हफ्ते तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब बात करते हैं बच्चों के एजुकेशन की। एजुकेशन में अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। जो बच्चे खास तौर से रुकावट फील कर रहे थे, उनका कंसंट्रेशन भंग हो रहा था, वो अच्छा फील करेंगे। तो ओवरऑल सबके लिए बेहतर सप्ताह जाता दिख रहा है। अब बात कर लेते हैं Mesh से लेकर Meen राशि वालों की।
तो बात सबसे पहले Mesh राशि वालों की, कैसा रहेगा सप्ताह? सप्ताह खासा तौर पे अच्छा है। खास तौर पे सप्ताह का आखिरी जीवन में बहुत कुछ लेकर आने वाला है। जिन लोगों की गोद सुनी उनकी गोद भरेगी, जिन बच्चों की पढ़ाई में दिक्कतें उनकी पढ़ाई बढ़िया होगी, जो लाभ की कामना करते हैं वो लाभ लेंगे। लेकिन तेरह, चौदह, पंद्रह तारीख तक खास तौर पे शिव जी की पूजा यथाशक्ति करें। सोलह तारीख से सूर्यदेव को जल दें। अगले पूरे सप्ताह कहीं ना कहीं सप्ताह का आखिरी सत्रह, अठारह, उन्नीस तारीख बहुत अच्छी जाएगी, जीवन में कुछ अच्छा लेकर आएगी। नौकरी कारोबार में तरक्की होती दिख रही है, यात्रा से रिलेटेड चीज़ों में सफलता मिलेगी, छात्रों को पढ़ाई में खास तौर पर सफलता मिलेगी पंद्रह तारीख के बाद। तो पेरेंट्स के लिए भी गुड न्यूज़ है, जिनके बच्चों की भी Mesh राशि और जिनकी भी Mesh राशि जो हायर एजुकेशन, प्रशासनिक सेवा, सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें भी लाभ मिलता दिख रहा है। ओवरऑल पूरा सप्ताह अच्छा दिखेगा शुरुआती तीन दिन के अलावा। तो अब करना क्या है, पास के मंदिर में मिठाई दान करें और हनुमान जी की पूजा करें। खास तौर से बृहस्पतिवार के दिन सोलह तारीख के दिन सूर्यदेव को ओम रम रव्य नमः इस मंत्र के साथ जल जरूर दें। अब बात कर लेते हैं Vrishbh राशि की। आपके लिए शुभ दिशा दक्षिण पूर्व रहेगी। इस सप्ताह सितारे आपके साथ हैं, मेहनत और प्रयासों से आपको सफलता मिलेगी, लेकिन मेहनत और प्रयास करने पड़ेंगे, आसानी से कुछ नहीं मिलेगा, इसलिए मेहनत और प्रयास करते रहिएगा। छात्रों को थोड़ा कठिन परिश्रम करना होगा, प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत कठिन परिश्रम करना होगा, तब सफलता मिलेगी। पारिवारिक माहौल में खुशियां बनी रहेंगी, पारिवारिक माहौल अच्छा रहेगा। सेहत में थोड़ा ध्यान दें अपने भाई बहनों की, नहीं तो दिक्कत आ सकती है। माता का आशीर्वाद में अहम भूमिका रहेगी, अगर माता का आशीर्वाद रहेगा तो जीवन आसानी से चलता रहेगा। तेरह चौदह तारीख खासा तौर पे थोड़ा सा समस्या भरा है, मेहनत ज़्यादा करेगी करना पड़ेगा, सफलता कम मिलेगी, लेकिन सोलह तारीख से चीज़ें इंप्रूव होंगी। खास तौर पे जो लोग सरकार से जुड़े हैं उन्हें सफलता मिलती दिख रही है। बाकी पूरे सप्ताह, बाकी सप्ताह अच्छा है। अब बात कर लेते हैं Mithun राशि वालों की। उत्तर दिशा खासा तौर पे, पूर्व दिशा खासा तौर पे शुभ रहेगी। जो लोग प्रतियोगी परीक्षाओं की सफलता की वेट कर रहे थे उन्हें मिलेगी, कोई ना कोई इंटरव्यू या जॉब का ऑफर आ सकता है, नौकरी में प्रमोशन हो सकते हैं। पंद्रह तारीख को यथाशक्ति भगवान शिव की, भगवान नारायण की सोलह तारीख को पूजा करें। पूरा सप्ताह ही अच्छा जाता दिख रहा है, लेकिन पंद्रह तारीख को खास तौर पे पूजा की हुई आपकी पूरे साल आपको खुश रखेगी, परिवार को खुश रखेगी। वाणी पर कंट्रोल जरूर बनाए रखें अठारह तारीख तक, नहीं तो अनायास आप लोगों से बैर ले लेंगे, वाद विवाद में पड़ जाएंगे। उन्नीस तारीख खासा शुभ, सप्ताह का आखिरी बहुत अच्छा जाता दिख रहा है। अब बात करें कुछ और चीज़ों की तो खुशहाली घर में बनी रहेगी, मन आपके अनुकूल, सफलता आपके अनुकूल आपको मिलती रहेगी। शेयर मार्केट में जो डील कर रहे हैं उनको अच्छा खासा तरक्की मिलेगी सोलह तारीख से उन्नीस तारीख के बीच। तो ओवरऑल सप्ताह अच्छा है। अब बात कर लेते हैं उपाय की। दूध और चावल से शिव जी का भोग लगाएं, अभिषेक करें, ये आपके लिए सर्वश्रेष्ठ रहेगा इस सप्ताह। Kark राशि पर चलते हैं। उत्तर पूर्व दिशा बेहतर रहेगी, कोई बड़ा निवेश नहीं करना है, नहीं तो दिक्कत में आ सकते हैं। कारोबार में कुछ समस्याएं बनी रहेंगी खासतौर से सत्रह तारीख तक, इसलिए ध्यान दीजिएगा। कोई आपका वर्कर आपके लिए परेशानी का सबब बन सकता है, ध्यान दीजिएगा। कोई वर्क प्लेस पे आपका मित्र, आपका सहपाठी आपको दिक्कत दे सकता है, ध्यान दीजिएगा। नौकरी में भी इसलिए समस्या थोड़ी सी दिख रही है। तो तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह सावधान रहना है। सत्रह से धीरे धीरे समय इंप्रूव होगा, उन्नीस तक चीज़ें सेटल हो जाएंगी। खास तौर पे भौतिक सुख सुविधाओं पर बहुत फोकस ना करें, नहीं तो दिक्कत रहेगी, खर्चे बढ़ेंगे, मन अशांत हो जाएगा। कार के चलते आप पर बोझ रहेगा, लोगों का और लोगों का भी काम आपके सर पे आएगा, जिस वजह से आप थोड़ा सा परेशान भी हो सकते हैं, लेकिन वो गुस्सा घर पे नहीं निकालना है, नहीं तो दिक्कतें बढ़ेंगी। अठारह उन्नीस तारीख खासा तौर पे अच्छी, कहीं कोई समस्या नहीं। जो लोग संबंधों में हैं, नए संबंधों में हैं, उन्हें थोड़ा ध्यान देना है, और जो लोग ऑलरेडी वैवाहिक संबंध में हैं उन्हें अपने जवान पर कंट्रोल रखना है, अपने संबंधी का, अपने जीवन साथियों का ध्यान रखना है, कहीं ना कहीं दिक्कत हो सकती है। हरे रंग से दूर रहें और चांदी या चावल का दान कर दें इस सप्ताह सोमवार के दिन। अब बात कर लेते हैं Singh राशि वालों की। पूरब दिशा बहुत ही अच्छी, उत्तर दिशा बहुत ही अच्छी। बिजनेस और व्यापार के नए अवसर प्राप्त होंगे, बेहतर रहेगा। कोई नई नौकरी का आपका आगमन हो सकता है, कहीं पे नए आमदनी का आगमन हो सकता है, कोई नया व्यक्ति आपसे मिल सकता है जो आपके लिए बहुत ही आने वाले समय में लाभकारी रहेगा। ओवरऑल समय अच्छा है। किसी लंबी दूरी की यात्रा अगर करने की सोच रहे हैं तो उसके लिए भी समय अच्छा है। परीक्षा में कड़ी मेहनत करेंगे तभी सफलता मिलेगी, लेकिन पितरों का आशीर्वाद लेते रहिएगा और सूर्यदेव को जल देते रहिएगा। स्वास्थ्य को लेकर खासतौर पर अपने और पिता के स्वास्थ्य पर कोई भी लापरवाही ना रख करें, नहीं तो दिक्कत हो सकती है। बाकी महीना पूरा अच्छा है, हफ्ता पूरा अच्छा है, कहीं कोई समस्या नहीं है, जीवन में एंजॉय करते रहेंगे। ग्यारह बार सूर्यदेव को नमस्कार करें, ओम भास्कराय नमः इस मंत्र का जाप करें, यह आपके लिए सर्वश्रेष्ठ उपाय है। बात कर लेते हैं कन्या राशि वालों के लिए। दिशा उत्तर बहुत बेहतर। इस सप्ताह कार्य क्षेत्र में सफलता, नौकरी जो लोग हैं खासा तौर पे सफल होंगे, उन्हें कोई बड़ी सफलता मिलने की उम्मीद है। और खास तौर से प्रमोशन अगर वेट कर रहे हैं तो प्रमोशन मिल जाएगा, अच्छी तनख्वाह बढ़ के आ सकती है, आमदनी बढ़ सकती है। हर तरह से अगर बिजनेस में है तो बिजनेस में भी हर तरफ से सफलता मिलेगी। कोई नया बिजनेस, कोई नई आमदनी का स्रोत खुलेगा और जीवन में आगे बढ़ेंगे। सिर्फ सावधानी तेरह, चौदह, पंद्रह तारीख को रखनी है, किसी वाद विवाद में नहीं पड़ना है, किसी सरकारी पचड़े में नहीं पड़ना है। बाकी सप्ताह बहुत अच्छा जाता दिख रहा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। एकाग्रता बनाए रखें, खासतौर से स्टूडेंट्स। वैवाहिक जीवन में जो समस्या कर थोड़ी बहुत थी वो खत्म होती दिख रही है, पूरा सप्ताह अच्छा दिखेगा। बिजनेस में बातों की वजह से आप लोगों को लुभान्वित करेंगे, प्रभावित करेंगे और बिजनेस में उनसे लाभ लेंगे। अब करना क्या है, शाकाहार अपनाएं, ये आपके लिए सर्वश्रेष्ठ उपाय है। उसी के साथ साथ पक्षियों को बुधवार के दिन जरूर दाना डाल दें, ये सर्वश्रेष्ठ उपाय रहेगा पूरे सप्ताह के लिए। अब बात कर लेते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि दक्षिण पश्चिम अच्छी दिशा, यहाँ पे आपको सफलता मिलने के योग, मन प्रसन्न रहेगा, आपकी आय में वृद्धि होगी, प्रमोशन की संभावना है, व्यापार बढ़ता दिख रहा है, नई प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, नया वाहन आ सकता है घर में। माता पिता से किसी विवाद से बचें, नहीं तो आप बिन बुलाए मुसीबत बुला लेंगे, नहीं तो दिक्कत और बढ़ सकती है, वाद विवाद से बचना है। पंद्रह और सोलह तारीख थोड़ी सी दिक्कत भरी है, बाकी तेरह चौदह ठीक है और बाकी सप्ताह भी ठीक है। अठारह उन्नीस तारीख को कोई बड़ा लाभ मिलने के पूरे योग बनते दिख रहे हैं। अब उपाय क्या करना है? शहद और सौंफ और दही का दान बहुत शुभ रहेगा, इतना कर दीजिए, सोमवार के दिन कर दें तो और अच्छा रहेगा। अब बात कर लेते हैं Vrischik राशि वालों की। दक्षिण दिशा अच्छी, कृषि के लिए सप्ताह, जो लोग कृषि में डील करते हैं, जो लोग खेती में डील करते हैं, बहुत अच्छा रहेगा। आमदनी की वृद्धि हो रही है, कोई अप्रत्याशित सफलता मिलेगी और अचानक कोई पैसा जो रुका हुआ था लौट आएगा। किसी पुराने पार्टनर से प्रेम संबंधों में है तो उससे मुलाकात हो सकती है, किसी मित्र से मुलाकात हो सकती है। लेकिन पिता का स्वास्थ्य का ख्याल रखें, पिता के स्वास्थ्य सत्रह तारीख तक खराब रह सकता है, थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत है। बाकी अठारह से उनके स्वास्थ्य में इंप्रूवमेंट आएगा, दिक्कत कोई भी नहीं रहेगी। छात्र पढ़ाई में अच्छा करेंगे, खास तौर से माता से थोड़ी अनबन हो सकती है अठारह उन्नीस तारीख को, उससे बचने का प्रयास करें। अब उपाय क्या करना है, रात को सर के पास पानी रखकर सोएं, सुबह किसी पेड़ में टाल दें। यह आपके लिए सर्वश्रेष्ठ उपाय है, पूरे हफ्ते करते रहिएगा, जो छोटी मोटी समस्या है वो भी खत्म हो जाएगी। बात कर लेते हैं Dhanu राशि वालों की। उत्तर पूरब अच्छी दिशा, लंबे समय से कोई इच्छा जो पूर्ण होनी थी वो होगी, कोई रुका हुआ काम होगा, कहीं किसी से पैसा फंसा हुआ था वो खुद आकर दे जाएगा। और व्यापार खासा तौर पे तरक्की करता दिख रहा है पूरे सप्ताह। आप अच्छे मूड में रहेंगे। तेरह चौदह तारीख थोड़ा वैवाहिक संबंध और प्रेम संबंधों के लिए खराब है, बाकी पूरा सप्ताह नौकरी कारोबार के लिए अच्छा है, शिक्षा के लिए अच्छा है। कोई पुरानी बीमारी जरूर चौदह तारीख तक परेशान कर सकती है, इसलिए थोड़ा सा बच के रहिएगा, उस पर ध्यान दीजिएगा। धार्मिक कार्यों में रुचि लीजिए, तभी लाइफ बराबर अच्छी दिशा की ओर बढ़ती रहेगी। करना क्या है आपको, सोने के गहने अगर पहनते हैं तो ज़रूर पहने, लेकिन तर्जनी उंगली में कोई एक छल्ला जरूर धारण कर ले, बहुत बेहतर रहेगा। बृहस्पतिवार के दिन हल्दी का दान कर दें, बहुत शुभ रहेगा। अब बात कर लेते हैं Makar राशि की। अब बात कर लेते हैं Makar राशि की। वातावरण अच्छा रहेगा, आसपास मन प्रफुल्लित रहेगा। धीरे धीरे सप्ताह के आखिरी तक मन प्रसन्न हो जाएगा। सोम मंगल बुध थोड़ी सी दिक्कतें रहेंगी। नौकरी और व्यापार में कोई आपका जो खास आदमी है वो आपको परेशान कर सकता है, थोड़ा बच के रहिएगा। लेकिन बृहस्पतिवार से संडे तक चीज़ें आपके मन मुफीद हो जाएंगी। गाड़ी चलाते समय ध्यान रखना है, अपने जीवन साथी का ध्यान रखना है। बंदरों की सेवा, केले के पेड़ में दूध दीजिए, सर्वश्रेष्ठ उपाय है। अगली राशि Kumbh राशि। पश्चिम दिशा अच्छी, व्यापार में नई संभावनाएं तलाश रहे हैं तो जीवन में सफलता मिलेगी। विदेश यात्रा के योग बनते दिख रहे हैं, लेकिन वहां पे खर्चों से बच के रहना है, नहीं तो दिक्कत होगी। छात्र पढ़ाई में खूब मेहनत करें, खूब सफलता आपके दरवाजे आ रही है। प्रेम संबंधों में सफलता मिलती दिख रही है। सिर्फ और सिर्फ आपको स्वास्थ्य का ख्याल रखना है, नहीं तो थोड़ी दिक्कत हो सकती है। तेरह चौदह से लेकर सत्रह तारीख तक स्वास्थ्य में दिक्कतें हैं। अठारह उन्नीस तारीख खासा तौर पे अच्छी रहेगी। धन के लिहाज से, नौकरी के लिहाज से पूरा सप्ताह अच्छा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। संभव हो तो बुधवार के दिन या मंगलवार के दिन बंदरों को केला खिला दें, सर्वश्रेष्ठ उपाय आपके लिए। बात करते हैं Meen राशि की। पूर्व दिशा खासा तौर पे अच्छी रहेगी। इस सप्ताह के प्रारंभ में लाभ होने की संभावनाएं, अचानक लाभ होंगे, अचानक कोई बड़ा धन मिल सकता है, कहीं से अचानक इंश्योरेंस या शेयर मार्केट से लाभ हो सकता है। प्रोफेशनल लाइफ में तरक्की मिलेगी, आपकी लोग तारीफ करेंगे, आमदनी अच्छी रहेगी। जो लोग धार्मिक कार्यों से जुड़े हैं उन्हें वहां बहुत अच्छा रिटर्न मिलेगा, उन्हें बहुत अच्छे मानसिक शांति मिलेगी, सामाजिक तौर पे प्रतिष्ठा मिलेगी, सुख शांति रहेगी। ओवरऑल सप्ताह बहुत अच्छा है। पारिवारिक जीवन में शांति बनी रहेगी। तेरह से लेकर उन्नीस तारीख तक सप्ताह खासा तौर पे अच्छा रहेगा। लाइफ पार्टनर के साथ संबंध अच्छे होते दिख रहे हैं, जीवन खुशहाल रहेगा, कहीं कोई दिक्कत है नहीं। खासा तौर पे पंद्रह से लेकर उन्नीस तारीख तक शंकर जी की पूजा करें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। उसी के साथ साथ माँ दुर्गा की आराधना करें और उन्हें कुछ भी भोग लगा दें और उनका आशीष मांग कर ही घर से निकलें, ये सर्वश्रेष्ठ है। तो फिलहाल मैंने आपको बताया साप्ताहिक राशिफल Mesh से लेकर Meen तक। तो इसको शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, औरों तक पहुंचाइए जिससे औरों का भी भला हो सके। तब तक के लिए astro Tak में प्रतीक भट्ट का धन्यवाद।